चलो एक ही क्वेश्चन करेंगे, लेकिन ठीक से करेंगे, एक एक चीज समझ के करेंगे, ठीक है ना। और अगर आपको याद हो ना तो सेम क्वेश्चंस आपको ट्वेल्थ में भी मिलेगा ये, अगर आपने करा हो, आपको याद हो तो ट्वेल्थ में भी सेम क्वेश्चन मिलेगा आपको। अब नई बुक में है या नहीं है, गीतिका और भित्तिका का एक क्वेश्चन है उसमें, मुझे याद है जहाँ तक, तो उस टाइम पे आपने पढ़ा हो तो आपको याद होगा। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूरा क्वेश्चन अगर आता है तो वही आपका उन्नीस नंबर का क्वेश्चन बनता ही है, और यही सेम क्वेश्चन ट्वेल्थ के अंदर आता है तो छह नंबर का बनता है। क्वेश्चन सेम रहेगा, ऐसा मत समझना कि सर बड़ा क्वेश्चन है तो आठ का बन जाएगा, मैक्सिमम नंबर ही उन्होंने छह अलॉट कर रखे हैं तो वही रहेगा, ठीक है। एक बार हम क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन में क्या कहता है देखिए, ये आपके बुक जे आर मोंगा बुक का ही है, जिन बच्चों ने बुक ले लिया होगा उनको पता होगा, जिन्होंने नहीं लिया उनको लेना तो पड़ेगा ही, अभी नहीं तो बाद में। कहता है सोनिया ब्यूटी एक product limited issue of prospectus inviting, inviting का मतलब क्या हो गया सर? इशू किया हुआ है। इनवाइटिंग का मतलब क्या हो गया? आ, बुक की पिक, बुक लिंक दे रखा है, मैंने कई बार बोला है आप सभी को कि बुक का ना लिंक मैंने दे दिया है आपके चैट सेक्शन में, आप जाके देखिए। इनवाइट एप्लीकेशन बीस हजार ऑफ शेयर दस रुपए का एक है और दो रुपए पेबल एज प्रीमियम, तो टेन प्लस टू का बन रहा है यहाँ। आप पहले क्वेश्चन समझिएगा, ठीक है, भले ही क्वेश्चंस का आंसर ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता, क्वेश्चन समझना होगा। आगे क्या कहता है सर? आगे कहता है शेयर दस रुपए दो रुपए प्रीमियम पे है, और यहाँ पे क्या कहना है इनका, कैसे कैसे पेमेंट बना है वो सारी डिटेल जानकारी है। क्या कहता है, दो रुपए किस पे है सर? एप्लीकेशन। पांच रुपए किस पे है सर? और पांच रुपए की कहानी कुछ ऐसी है, तीन रुपए और, और दो रुपए सिक्योरिटी प्रीमियम, तीन रुपए share capital, ठीक है। आगे कहता है यहाँ पे एप्लीकेशन आपका दो रुपए हो गया, अलॉटमेंट फर्स्ट कॉल कितने का है? तीन, और फाइनल या सेकंड, ये टोटल आपको कॉल मिल गया यहाँ पे। बड़ी सिंपल सी बात है। कहता है एप्लीकेशन वर रिसीव थर्टी थाउजेंड, एप्लीकेशन रिसीव कितने हो गए आपके?
तीस हजार आपने एप्लीकेशन रिसीव करे, समझ रहे हो बात को। अब जब आपने तीस हजार एप्लीकेशन रिसीव करे अलॉटमेंट प्रोराटा बेसिस, तो कई बार बच्चा इस सिर्फ वर्ड को देख के थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है, तो कोई मतलब नहीं है, जैसे सीखा है वैसे करते जाएँगे। कहता है चौबीस हजार share were remaining applicant refused, तो कहने का मतलब इसका ये है, ये आपको अपने माइंड से बनाना पड़ेगा। एक तो हो गया कुछ ने मांगे और एक हो गया अलॉटेड, ठीक है ना। अब जिसने मांगे थे सर, कितने शेयर मांगे थे, चौबीस हजार, उसको हमने मात्र दिए हैं बीस हजार और बाकी बच गए छह हजार, उसको रिफ्यूज का मतलब उसको मैंने कुछ भी नहीं दिया। ये बनता है सिनेरियो यहाँ पे, यानी यहाँ पे दो कैटेगरी बन गया। कैसे पता चला सर? कहता है कि तीस हजार को प्रोराटा बेसिस पे हमने सिर्फ उन्हीं को करा है जो कि चौबीस हजार शेयर थे, और रिमेनिंग को रिफ्यूज, तो रिमेनिंग छह को जीरो दे दिए हमने। Money over paid on application was to be employed and account sum due on allotment. कहता है जितना भी एक्स्ट्रा पैसा आएगा अलॉटमेंट पे ले जाना advance. Ritika 400 share were allotted, fail to pay allotment money and subsequent failure to first call and her share were forfeited. यहां पे एक रितिका है जिसके पास, अब देखो यहां होल्ड कह रहा है, ठीक है ना, होल्ड कह रहा है, कितने शेयर होल्ड करती है ये, अलॉटेड है 400 शेयर। रितिका जिसके पास 400 शेयर थे वो एक तो यहां पे फेल हो गई और उसके बाद यहां भी इसके बाद इसके शेयर फोरफीचर कर लिए गए, ठीक है ना, इसके बाद यहां पे शेयर फोरफीचर कर लिए गए। 6000 कहां से आया भाई, 24 टोटल कितना था 30,000, अप्लाई का मतलब इशू 30,000, 30 में से 24 का हिसाब दे रखा है तो बीच का डिफरेंस 6000। आगे कहता है ये बितिका एक न्यू होल्डर है जिसके पास 600 शेयर है, फेल टू पे टू कॉल्स, यानी यहां पे एक न्यू शेयर होल्डर फेल हो गई, यानी इस पे और इस पे दोनों पे एक शेयर होल्डर फेल हुए, जिसके पास कितने शेयर थे ये होल्ड कर रही थी 600 शेयर, ठीक है, फेल हो गई है। पे two calls, her share were forfeited after second call and of forfeited share 800 share were reissue, और इसमें से हमने 800 शेयर री इशू कर दिए गीतिका को, किसी नए पर्सन को, और 9 रुपए पर शेयर, ठीक है, फुल्ली पेड था, तो यानी इसमें से हमने कितने शेयर इशू कर दिए सिर्फ 800, और एट द रेट कितने के, 9 रुपए के हिसाब से, एट द रेट 9 रुपए। कुछ बच्चों को नहीं दिख रहा हो तो मैं इसे साइड कर देता हूं, एट द रेट 9 रुपए। आगे क्या कहना है सर, लेकिन सर टोटल शेयर तो कितने हैं 400 और 6000, लेकिन आपने कितने री इशू किए हैं 800। अब यहां पे क्वेश्चन मार्क होता है किसके कितने हैं, तो क्वेश्चन आगे कहता है सारे के सारे रितिकास के सारे शेयर हैं, यानी 400 तो पूरे हो गए और बाकी के जो 400 बचे ना वो आपके अगले जो कि क्या नाम था बितिका, उसमें से थे। ठीक है, यानी सिंपल बितिका के सारे शेयर reissue नहीं किए गए, रितिका के सारे शेयर reissue कर लिए गए। Being show the journal entry and balance sheet, balance sheet भी बनाने को बोला गया है, बैलेंस शीट पे अभी नहीं आएँगे, पहले जर्नल एंट्री। एक बार आप पूरी तरीके से क्वेश्चंस को पढ़ लीजिए, अगर किसी भी पॉइंट्स में डाउट आ रहा है तो मुझे बताइए। पहले क्वेश्चन समझिए आप, मैं समरी बता देता हूं क्वेश्चन का। क्वेश्चन में क्या कहता है सर, यहाँ पे हमने 20,000 शेयर इशू किए थे। 20,000 शेयर इशू करने में हुआ ये कि हमारे पास एप्लीकेशन ज्यादा आ गए, दैट इज हमारे पास 30,000 शेयर के एप्लीकेशन आ गए। हमने फैसला किया कि हम शेयर्स को सारा का सारा अलॉट तो कर नहीं सकते, तो 24,000 वाले को हमने 20,000 दिए और जिसने 6,000 मांगे उसको जीरो दिए। और एप्लीकेशन और, और प्रीमियम पे इशू किया गया है तो 10 प्लस 2 का था, तो एप्लीकेशन पे हमारा था 2 रुपए, बाकी अलॉटमेंट पे 5 इंक्लूडिंग प्रीमियम फर्स्ट कॉल और सेकंड कॉल। जैसे ही हम अलॉटमेंट पे पहुंचे तो एक शेयर होल्डर फेल हो गया और जो शेयर होल्डर फेल हुआ 400, वो to be continue first call पे भी फेल हुआ। फर्स्ट कॉल पे फेल होते ही इसके शेयर को हमने क्या कर लिया सर, फोरफीचर कर लिया। और जैसे ही हम फर्स्ट कॉल पे पहुंचे एक और शेयर होल्डर फेल हो गया और उस शेयर होल्डर को हमने अभी फोरफीचर नहीं किया, उसको हमने आगे फाइनल कॉल के बाद फोरफीचर किए। और सभी जितने भी शेयर फोरफीचर हुए उस सभी को reissue नहीं किया गया, उसमें से आ हजार में से सिर्फ कितने reissue किए गए, 800 reissue किए गए। और 800 जो reissue किए गए, 800 में से 400 तो सारा का सारा रितिका का था और बितिका का था, सिर्फ और सिर्फ बच गए बैलेंस। बैलेंस मतलब 400, यानी 600 में से सिर्फ 400 reissue किए गए। 9 रुपए पर शेयर फुल्ली पेड अप कर दिया गया है यहाँ पे reissue के टाइम पे। तो बस आपका पूरा का पूरा देखा जाए तो क्वेश्चन का समरी यही था और इसके अकॉर्डिंग हमें आगे लेके चलना है। और हाँ, एडवांस पैसा जो भी बचा वो अलॉटमेंट पे जाएगा, बस ये कहा है। किसी को डाउट अभी तक? बिल्कुल देखो वर्किंग आप देखो बोलते हैं ना वर्किंग नोट करना है, तो आप इसे जहां पेपर कर रहे हो तो ये फेयर वर्क है, इसे करके चलिए, बेटर रहेगा आपके लिए। बिल्कुल, क्योंकि ओवर सब्सक्रिप्शन क्या होता है, हमारे पास हमने इशू कम किए, इशू जितने किए लोग वागों ने उससे ज्यादा मांग लिया। तो अब देखो हमने इशू कितने किए, मांगे कितने, तो ओवर हो गया। अगर मांगते 15 तो अंडर हो जाता, मांगते 20 तो फुल्ली हो जाता। ठीक है सर, 4000 गलत है, 400 आएगा। मैंने 4000 कहाँ लिख दिया?
अच्छा मैंने काट दिया वो, वो दिख नहीं रहा होगा उनको, जीरो ही दिख रहा होगा शायद ये। ठीक है, बढ़ जाए जाए आगे क्वेश्चन। हर किसी बच्चे को क्वेश्चन क्लियर? एक बार तो मैं करवा रहा हूँ ये क्वेश्चन, एक बार आप फिर इसे सेल्फ भी करोगे तब जाके आपको क्लियरिटी मिलेगी कि भैया क्वेश्चन का सिस्टमेटिक क्या है। और मान के चलो सेम इसी टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आएँगे, थोड़े बहुत एंट्री अमाउंट, अप्लाई, अलॉटेड ये सब चेंजेस होंगे, बाकी टाइप यही रहने वाला है। चलिए तो सिंपल सा फॉर्मेट, क्योंकि ये क्वेश्चन मुझे पीछे पेज पे भी ले जाना पड़ेगा, दैट्स वाई आराम से पहले तसल्ली से एंट्री। पहली एंट्री क्या हो सकता है यहाँ पे, मैं सिंपल एंट्री करते जाऊँगा। पहली एंट्री है हमारा bank account debit to share application. बताइए बैंक टू शेयर एप्लीकेशन में क्या आएगा, कितने आएँगे? अब सर तीस हजार आए हैं और दो रुपए का एप्लीकेशन है, मैं ऐसे लिख देता हूं, मेरे पास जगह नहीं होता, बाकी प्रॉपर ब्रैकेट बना के करें तो सर सिक्सटी थाउजेंड हमारे पास आ गए हैं, सिक्सटी थाउजेंड आ गए हैं। मैं थोड़ा साइज रिड्यूस कर देता हूँ, या रुक जाओ इसको जूम। सर बैकग्राउंड की वॉइस आ रही है, ओके एक सेकंड, जस्ट वेट। अब चेक कर लीजिएगा आप, now it is clear voice. आप बता देना बैकग्राउंड की अगर वॉइस आ रही हो तो बता दीजिएगा, क्योंकि now it is clear. Clear.
ठीक है, आ जाइए। इसके बाद क्या है, इसके बाद अगला आएगा हमारा share application to equity share capital to bank. अब यहाँ पे सबसे पहले तो बैंक आपका इक्विटी शेयर में आ गया सिक्सटी थाउजेंड, ठीक है। आप मैक्सिमम बीस हजार और इंटू में टू ही दे सकते हैं, दैट इज आएगा आपका चालीस हजार। और कुछ के पैसे वापसी करने हैं, किसके, इसके, तो सर ये पैसे वापसी करिए छः हज़ार इंटू में टू, यानी इसको बैंक से लिख रहे हैं जिसके पैसे वापस किए जाएंगे, तो ये आ गया बारह हज़ार। और जितना एडवांस बच गया उसे अलॉटमेंट पे ले जाएंगे। तो इसको ना आप कॉल्स इन एडवांस भी लिख सकते हो, कॉल्स इन एडवांस थोड़ा शॉर्ट रहता है, सिमेट्रिक बन जाता है, इसमें कोई गड़बड़ी नहीं है। तो कितना बच गया advance sir, calls in advance, तो सर चार हज़ार शेयर एक्स्ट्रा आए थे और दो, सर चार हज़ार कैसे, क्योंकि चौबीस वाले को बीस मिला है तो चार हज़ार हुए ना, चार हज़ार दो आठ हज़ार। आप बताइए इन दो एंट्री में किसी बच्चे को डाउट, अभी प्रीमियम तो हुआ ही नहीं, दो एंट्री में किसी बच्चे को डाउट। चलिए सर, अब बच्चों का कहना है कि सर हम आ, क्या यहाँ पे कॉल्स इन एडवांस की जगह पे अलॉटमेंट एडवांस लिख सकते हैं? तो जवाब है सर बिल्कुल लिख सकते हो, अलॉटमेंट एडवांस भी लिख सकते हो। हाँ जी, ठीक है। अब आ जाइए अगली एंट्री कौन सी होगी, शेयर अलॉटमेंट, और टू में क्या आएगा, इक्विटी share capital और टू सिक्योरिटी प्रीमियम।
अब बताओ अलॉटमेंट में कितना आएगा? अब जितनी भी एंट्री होंगी, जितनी भी एंट्री है वो सभी किससे होंगी? बीस हजार से, ठीक है ना। सभी एंट्री होंगी हमारी किससे सर? बीस हजार से। तो यहाँ पे लिखेंगे अब हम बीस हजार और इनटू में अब अलॉटमेंट का पैसा क्योंकि पांच है तो पांच यानी एक लाख। आप सभी बच्चों को क्लियर होना चाहिए, बार बार पूछोगे कोई फायदा नहीं है। अब इक्विटी share capital मैंने यहीं पे अलग कर लिया कि भैया अलॉटमेंट के टाइम पे share capital के अंदर मैं इससे मल्टीप्लाई करके लिखूंगा और सिक्योरिटी प्रीमियम में मैं इससे मल्टीप्लाई करके लिखूंगा। तो बीस हजार इंटू में तीन तो share capital हो गया, दैट इज सिक्सटी थाउजेंड, और उसको टू से मल्टीप्लाई करूंगा, मेरे पास जगह नहीं है, मैंने डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दिया, इधर दिखा देता हूं मैं इसको कैसे करा सर, बीस हजार गुणा में दो। यहां तक किसी बच्चे को डाउट? अब जब बैंक में पेमेंट लेने जाएंगे तो यहां पे एक प्रॉब्लम आ गई, दोनों चीजें आ गई यहां पे, एरियर और एडवांस। तो जब बैंक में पेमेंट लेने गए तो बैंक में हमें मिलना चाहिए था एक लाख, लेकिन एडवांस का पैसा नहीं मिलेगा। कितना सर? आठ हजार। और एक व्यक्ति जो फेल हो गया वो भी नहीं देगा, जो व्यक्ति फेल हो गया वो भी नहीं देगा। अब यहां पे आप ध्यान से देखो, यहां पे फेल कौन हुआ है? रितिका। फेल कौन है? रितिका। आप मुझे बताना कि जो मेरे पास कैटेगरी है शेयर का, यानी अगर आप चौबीस शेयर मांगोगे तो आपको मिलेंगे बीस, और रितिका ने, रितिका को मिला था, मिला था चार सौ शेयर। रितिका को कितना शेयर मिला था? तो आप बताइए क्या रितिका ने चार सौ मांगे होंगे तब चार सौ मिलेंगे होंगे, या फिर इसने ज्यादा मांगे होंगे? ज्यादा मांगे होंगे या फिर उतने ही होंगे? बताओ। ज्यादा मांगे होंगे, उसी में होगा काफी, और नीचे भी रखा होगा, नीचे ये पूरा नीचे ले आया। तो मिला कितना होगा? चार सौ। मिला कितना होगा? चार सौ मिला है। आप मुझे कोई आप कोई बता सकता है कि कितना मांगा होगा? उसका सिंपल सा तरीका है, मैं पहले कुछ वर्किंग नोट करा देता हूं। अब जिसने मांगे दस उसको मिलेंगे पांच, अगर मैं मांगता हूं बीस तो मुझे कितने मिलेंगे बताओ? ये हो गया मांगा, और मांगने को कहते हैं हम अप्लाई, मांगने को क्या कहते हैं और मिलने को क्या कहते हैं? ये पीछे वीडियो में मैंने करवाया हुआ भी था क्लास, जिसमें मैंने बोला रिकॉर्डेड वीडियो डाला है, उसमें बताया भी था। मेरा क्वेश्चन है कि अगर मैंने ये यही सीक्वेंस है हमारा, ऐसा चल रहा है कुछ कि दस मांगोगे तो पांच ही मिलेंगे आपको, तो मैंने बीस मांगे तो आपको मिले कितने होंगे?
दस। अब इसी को हम एक फॉर्मूले के फॉर्मेट में ले लेते हैं कि भैया ये जो आपको जहाँ से आपने बेस लिया इसका रेशो ले लो, तो रेशो क्या हो गया, तो आपको दे क्या रखा था बीस, तो बीस क्या है हमारा सर, बीस हमारा है अप्लाई, बीस क्या है, तो अप्लाई का रेशो क्या है टू, तो डिवाइड करोगे किससे, और अलॉटेड का रेशो क्या है वन यानी फाइव, तो इंटू करोगे तो आपका आ गया निकल के दस। यानी अगर मैं सिंपल सी बात करूँ तो आपको कई बार ना रेशो से निकालना पड़ेगा। तो अगर आपको फाइंड करना हो, मैं यहाँ लिख देता हूँ, इफ फाइंड अप्लाई, अगर आपको अप्लाई फाइंड करना हो यानी कितना उसने मांगा था, तो आपको फॉर्मूला क्या रखना है, अलॉटेड शेयर इनटू में apply ratio divided by allotted ratio. Sir एक एग्जाम्पल, एग्जाम्पल मुझे अलॉटेड हुए, या मैं क्लास बता देता हूँ कि क्या क्लास था। कुछ ऐसा चल रहा था कि तीन हजार वालों को सिर्फ दिए जा रहे थे दो हजार, ये कुछ अप्लाई वाले थे और ये थे कुछ अलॉटेड वाले, ठीक है। और एक शेयर होल्डर है जिसको अलॉटेड था, मान लेते हैं राम, राम को अलॉटेड था सपोज दो सौ शेयर। तो मैं जानना चाहता हूं कि इसने अप्लाई कितना किया, मैं क्या फाइंड करना चाहता हूं, अप्लाई कितना किया। फॉर्मूला लगाते हैं, अलॉटेड, अलॉटेड कितना है इसको दो सौ इंटू अप्लाई का रेशो, तो अप्लाई का रेशो, यहाँ रेशो निकालोगे ना तो रेशो क्या निकल के आ जाएगा हमारा थ्री इज टू टू, तो इंटू में थ्री डिवाइडेड बाय अलॉटेड का रेशो, तो अलॉटेड का रेशो ये है, अप्लाई का रेशो ये है टू, तो रिजल्ट इज हमारे पास कितने आ गए तीन सौ, ठीक है। अगर आपको अप्लाई फाइंड करना हो तो ये सिचुएशन रहेगा, लेकिन अगर आपको इफ फाइंड अलॉटेड तो कैसे निकालोगे सर, तो होगा allotted is equal to apply share into में आपको अलॉटेड ratio divided by, ये कोई फॉर्मूला नहीं है, बस मैं लिखवा रहा हूँ ताकि कई बार आप भूल जाओ तो इसे याद रहे। कोई भी ऐसा फॉर्मूला नहीं है और कॉमन चीजें हैं जो कि आपको बहुत पहले से पता होती है कि ये इस तरीके से निकाला जाता है। यूनिटरी मेथड भी बोलते हैं कि इसने अप्लाई इतने किए तो इतने मिले होंगे। अप्लाई शेयर, अगर मैं इसी एग्जाम्पल को सेम ले लूं, सेम इसी एग्जाम्पल को अगर मैं नीचे उठा कर लिख लूं और मैं इसमें थोड़ा सा वेरिएशन कर दूं कि यहाँ पे अलॉटेड के जगह पे मैं लिख दूं अप्लाई, तो आप कैसे करोगे आप? सर पहले लिखना है आपको अप्लाई शेयर आपको दे रखा है तो अप्लाई शेयर कितने हो गए 200, इनटू में क्या चाहिए आपको अलॉटेड रेशो, अलॉटेड रेशो क्या है 2 डिवाइडेड बाय 3, तो यहाँ पे आपका ये नंबर निकल जाएगा। ऐसा क्यों कर रहे हैं अभी पता चल जाएगा आपको। ये आ गया 133, पॉइंट में आ गया, तो आपका कभी वैसे पॉइंट में आएगा नहीं, अगर इनकेस पॉइंट में कोई दिख भी रहा हो तो सिंपल तरीके से आप कर दोगे, ठीक है। अब आ जाते हैं सर, हमारे पास अलॉटेड था, क्या था अलॉटेड, अलॉटेड कितने थे हमारे पास 400, ये लिखा हुआ है मैंने 400। अब सर हमें निकालना पता है पहले क्या पड़ेगा, अप्लाई। सर क्यों निकालोगे अप्लाई, तभी हम फाइंड कर पाएँगे कि इसके टोटल पैसे कितने आए और फेलियर कितना हुआ। अप्लाई निकालने के लिए हमें रेशो जानना होगा, तो इसका रेशो देखो क्या है 24 और 20, यानी 24 इज टू 20, और इसको और काट देते हो तो सिक्स इज टू फाइव, यानी अप्लाई का रेशो क्या है हमारा और अलॉटेड का रेशो क्या है 5। तो अप्लाई का हमारा क्या होगा, अप्लाई निकालने के लिए हमें 400 अलॉटेड दे रखा है, इनटू में रखेंगे हम अप्लाई का रेशो क्या है हमारा 6 डिवाइडेड बाय क्या आएगा 5, तो कितने आ गए हमारे ये 480। इसलिए करा ताकि हमें ये पता चल पाए कि टोटल अमाउंट कितना आया। टोटल अमाउंट अगर मैं इससे रिसीव करूं तो इसने दिए होंगे 480 के हिसाब से 480 इंटू में 2, दैट इज आपका 960, दैट इज आपका 960। और इसको अलॉटेड जो था एप्लीकेशन इसके कट गए होंगे, एप्लीकेशन पे इसको मिले तो 400 थे तो 400 इसके कट गए, तो यानी इसके कट गए कितने 800। इसका मतलब इसने कुछ एक्स्ट्रा पैसे दे रखे थे 160। पहले यहां तक देखो, एक्स्ट्रा पैसे इसने कितने दे रखे थे। अब जब अलॉटमेंट पे इससे मैंने मांगा, क्या कहा, कॉल ऑन अलॉटमेंट, अगर मैंने इससे अलॉटमेंट पे मांगा तो मैंने बोला भाई तेरे पास 400 शेयर है और गुणा में 5, यानी तू मुझे 2000 दे दे।
400 शेयर तो कितने दे दे? अब 2000 था, लेकिन ये बोलता है मैं नहीं दे पाऊंगा, फेल हो गया। तो ऐसे सिचुएशन में कितना अमाउंट देने में फेल हुआ है, अमाउंट कितना फेल हुआ है देने में ये, तो इसमें से माइनस कर दोगे क्योंकि 2000 तो मांगे थे जबकि 160 तो एडवांस ही थे, तो 1840। तो जो अब बैंक में माइनस करेंगे ना, दैट इज यहाँ पे एक 1840 और माइनस करना पड़ेगा। और हमारे पास जो पेमेंट निकल के आएगा यहाँ पे वो आएगा 1 लाख माइनस में अस्सी हजार, सॉरी एक लाख माइनस आठ हजार माइनस अठारह सौ चालीस, नाइन्टी वन सिक्सटी। और यहाँ आ जाएगा कॉल्स इन एरियर, एरियर 90 आएगा, कॉल्स इन एरियर अठारह चालीस, अठारह चालीस, कॉल्स इन एडवांस आठ हजार और टू शेयर अलॉटमेंट वो पूरे आ जाएंगे 1 लाख।
अरे इसमें शॉर्टकट होगा।
कैपिटल के पांच पीस लेकर आओ अपना बंडल।
क्यों अब, अब क्यों लिखवा रहा है वो 5?
बोल रहा है पांच पीस बना रहे।
तो पहले क्यों नहीं बताया उसने?
हमेशा भी आपका जब किराया वाला ही है। और बंडल लेंगे तो रखेंगे कहाँ पे?
चलिए। आगे चले सर, अब बैंक की एंट्री कर दें। अब बैंक में सभी पैसे आएंगे या नहीं आएंगे? नहीं आएंगे सर। कितने लोगों के नहीं आएंगे? दो लोगों के पैसे नहीं आने वाले। बैंक में पेमेंट लेना होगा सर। बैंक में देखा जाए पिछले क्वेश्चन के हिसाब से पॉइंट के साठ हजार आने चाहिए, लेकिन सर यहां दो लोगों के पैसे नहीं आएंगे। नंबर वन किसके? नंबर वन रितिका, जिसके पास कितने शेयर थे? इनटू में तीन। और नंबर दो, एक के पास कितने शेयर थे? छह सौ शेयर। अब छह सौ इंटू में तीन, ये पैसे नहीं आएंगे। अब यहां पे कुछ बच्चों के ना क्वेश्चन रेज हो जाएगा, सर पहले तो हमने वर्किंग नोट करा उसका, अब इसका वर्किंग नोट नहीं करा, तो मैं माइनस कर दूं पहले एक बार, अठारह सौ फिफ्टी सेवन, और यहां कॉल्स इन एरियर तीन हजार, टू शेयर फर्स्ट कॉल, ठीक है। अब देखिए सर यहां पे सिचुएशन क्या है कि हमारा यहां पे ना एडवांस है, तो यहां पे जिन लोगों ने पैसे एक्स्ट्रा दिए उसके एडवांस यहां तक चले गए और यहीं पे एडवांस खत्म हो गए। तो कोई यहां पे अगर फेल होता है ना, तो उसका कंडीशन ऐसा होता है कि उसने कुछ पैसे दे भी रखे हैं और कुछ नहीं भी दे रखे हैं, तो इसलिए इसका वर्किंग नोट हुआ। ये एडवांस पैसा तो हमारा फर्स्ट कॉल तक तो गया ही नहीं, जब फर्स्ट कॉल तक तक गया नहीं तो हमें कोई कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है। सिंपल हमें जितने फेलियर थे उससे मल्टीप्लाई करने हैं। 600 थे, 600 इंटू मैंने 3 कर दिए और सिंपल मल्टीप्लाई यहाँ पे मैंने करके दिखा दिया, ठीक है। इसके बाद आ जाएंगे क्या, शेयर फोरफीचर करना, क्योंकि क्वेश्चन ने कहा था कि फाइनल फर्स्ट कॉल के बाद ही एक शेयर होल्डर का शेयर फोरफीचर कर लेना। ये देखो इसका, किसका, रितिका का। तो रितिका का अगर मैं शेयर फोरफीचर करूंगा तो क्या आएगा सबसे पहले sir, equity share capital account debit, लेकिन पूरे कॉल्ड अप नहीं है उससे, कॉल्ड अप पूरे नहीं है। एक आएगा 2 रुपए, 3 रुपए और 3, 5 और 3 8 रुपए। तो ये आ जाएगा हमारा सर 400 इंटू में 8, 400 इंटू 8, 3200। इसके बाद देखते हैं 400 इंटू 8 3200। अब टू शेयर फोरफीचर, अब काफी बच्चों को वैसे लास्ट क्लास में कर लिया था हमने, बट कुछ बच्चों का कहना है सर प्रीमियम का पैसा फोरफीचर नहीं होगा, जितना दिया वही होगा। तो सिर्फ ये मात्र 2 रुपए देके गया है, तो 400 इंटू में 2, तो ये आ गया हमारा सॉरी 800। और टू कॉल्स इन एरियर, कितने हो गए कॉल्स इन एरियर, बाकी रिमेनिंग हो गए हमारे 2400। ये इसका हो गया फोरफीचर। अब हमें क्या कॉल करना है, फाइनल कॉल। तो एंट्री शेयर फाइनल कॉल, यहां ध्यान देना है आपको, क्योंकि यहां पे एरर क्या करते हैं मैं बता देता हूं अभी। टू इक्विटी share capital, ज्यादातर बच्चे क्या कर देते हैं यहाँ पे 20,000 इंटू में और जितना हमारा कॉल था वही इंटू कर देते हैं। जैसे हमारा 2 रुपये था तो 20,000 इंटू में 2 40, ये नहीं होगा क्योंकि यहाँ 400 शेयर निकल भी गए ना, तो जो कॉल करोगे वो 20,000 में से पहले तो 400 शेयर को आप निकाल के बाहर कर दोगे, अब इतने ही शेयर बचे हैं, इसको मल्टीप्लाई 2 से करोगे, ठीक है। 20,000 को जो निकल गए उसको बाहर करोगे, फिर करोगे 20,000 माइनस चार सौ इंटू में 2, तो 39,200, ठीक है। आगे देखते हैं सर, आगे जब बैंक में पेमेंट लेने जाएंगे तो सभी पैसे नहीं देंगे, हमें 39,200 चाहिए। अब फेलियर कितने हैं, सिर्फ एक, एक को तो निकाल के बाहर ही कर दिया, जो एक फेलियर है उसके पास कितने शेयर है, 600, तो 600 इंटू टू उसके पैसे नहीं आएंगे, that is 1200 नहीं आएंगे, तो मैं यहाँ 1200 माइनस कर देता हूँ, 38,000 आ जाएगा। और यहाँ पे क्या आ जाएगा, कॉल्स इन एरियर, और कॉल्स इन एरियर आ गया बारह सौ और to share final call thirty nine. अब हमें फिर फोरफीचर करना होगा। सर अब किसका फोरफीचर करना है? मैं रफली एंट्री जैसे होता है डायरेक्टली कर रहा हूँ without format. Equity share capital account, क्योंकि अब इससे तो पूरे दस मांगे गए हैं, तो सर 600 इंटू टेन यानी 6000 और टू शेयर फोरफीचर 600 इंटू में कितने जाएँगे, इसने पांच रुपए दे रखे हैं, 3000 और two calls in arrear, calls in arrear 3000। अब क्या करना है सर हमें बताओ, यहाँ तक देखो सारे कंप्लीट क्वेश्चन कराएँगे ना। हाँ सारे क्वेश्चन लगभग कंप्लीट। एसपी नॉट पेड, हाँ अब देखो ये वाली एंट्री ना थोड़ी सी गड़बड़ हो गई, कौन सी ये वाली, क्योंकि यहाँ पे उसने सिक्योरिटी पेमेंट प्रीमियम, जब सिक्योरिटी प्रीमियम नहीं देता तो हमें प्रीमियम को क्या करना पड़ेगा, डेबिट करना पड़ेगा, ठीक है ना। प्रीमियम को क्या करना पड़ेगा, डेबिट करना पड़ेगा। तो ऐसे सिचुएशन में देखो थोड़ा सा यहाँ एरर हो गया और उसका अमाउंट भी थोड़ा सा एरर हो जाएगा क्योंकि अमाउंट हमने गड़बड़ कर दिया थोड़ा सा। 800 नहीं होगा, वो देने में कितना फेल हुआ था, अठारह सौ, अठारह सौ शायद मेरे ख्याल
देने में तो आठ आठ पे आठ में दिया।
देने में वो फेल हुआ था टोटल 1840। तो एक तो 1840 वो कॉल्स इन एरियर कैसे निकालोगे, 1840 वो और प्लस, प्लस कितना जो अगले वाला, तो आपका प्लस आगे वाला कितना होगा हमारा 400 इंटू तीन बारह सौ, ये दो ही तो फेल हुआ है। अब सिक्योरिटी प्रीमियम डेबिट आ जाएगा, मैं लिख देता हूँ security premium. Sir security premium कितने होंगे, 400 इंटू में दो, कितने होंगे 400 इंटू में दो, 800। अब शेयर फोरफीचर में कितना जाएगा, जितना उसने पैसा दे रखा था वो सारा शेयर फोरफीचर में चले जाएगा। अब इसने देखो पैसे कितने दे रखे थे, ये पूरे 960 रुपए चले जाएँगे, पूरे 960। तो ये ध्यान देना एक बार, इसको समझ लो आप, 960। और यहाँ पे मैं एंट्री कर देता हूँ इसको काट के थोड़ा सा, ये थोड़ा सा 1840 और प्लस 1200, 1840 और 1200 कितने हो गए, 1840 1200 3040। एक बार देखो ये पॉइंट नंबर, ये फोरफीचर, बाकी आगे तो क्लियर ही चल रहा है, ठीक है। सबसे पहले देखो कि हमारा किसका फोरफीचर कर रहे हैं, रितिका का। देखो किसका फोरफीचर कर रहे हैं, रितिका का। अब रितिका की फोरफीचर की हम बात करें तो कितने शेयर थे उसके पास? 400। इसने एप्लीकेशन दिया, बिल्कुल दिया। कितने दिए? 400 इंटू में दो, 800। क्या इसने कुछ एडवांस भी दिया? हाँ बिल्कुल दिया। कितने दिए थे एडवांस? 160। इसके बाद इसने कुछ दिया? नहीं दिया। तो इसके जितने पैसे दिए सारे फोरफीचर में जाएंगे, पहली बात तो। तो मैंने यहां पे देखो फोरफीचर में 960 लिखा, और नीचे कॉल्स इन एरियर में वो आएगा जहां जहां इसने पेमेंट हमें नहीं दिए हैं। तो पेमेंट एक अलॉटमेंट पे नहीं दिया, तो अलॉटमेंट का एरियर हमने निकाला था यहाँ पे कैलकुलेशन करके देखो 1840। उसके बाद इसने फर्स्ट कॉल पे भी नहीं दिया, तो फर्स्ट कॉल पे देखो यहाँ पे मैंने निकाल रखा है, कहाँ गया कहाँ गया, फर्स्ट कॉल, फर्स्ट कॉल, ये फाइनल कॉल है ना, ये रहा फर्स्ट कॉल, एक ये नहीं दिए, तो 1200 और 1800 वही तो मैंने यहाँ पे करा है, 1840 और प्लस, तो कॉल्स इन एरियर में ये आ गया। तो पहले तो ये दोनों समझ में आ गया। इसके बाद इक्विटी share capital 8 कैसे आया ये समझ में आ गया, और सिक्योरिटी प्रीमियम जो था वो भी हमने लिख लिया। यहां तक क्लियर है?
कैपिटल रिजर्व में
अभी तो reissue के बाद जाएगा ना, अभी तो reissue तो हुआ ही नहीं ना, ठीक है ना। अब हम क्या करेंगे सर, अब reissue पे आ जाएंगे हम। तो reissue कितने किए? 800 शेयर। तो बैंक में पेमेंट आएगा, और बैंक, बैंक में पेमेंट कैसे आएगा सर? 800 इंटू में 9, 7200। नुकसान हुआ यहाँ पे, बिल्कुल हो गया। 800 इंटू में 1, तो उसको शेयर फोरफीचर से कंपनसेट करेंगे 800, और 2 equity share capital, equity share capital कितने हो गए? 8000। ठीक है, अब हम आगे चलते हैं sir capital reserve. Capital reserve में सबसे पहले एक तो रितिका का हिसाब लगाना है और एक किसका लगाना है, बितिका का, ठीक है ना, एक बितिका का यानी आरबी कर देते हैं। भैया इसके शेयर कितने थे? 400 शेयर थे। इसकी प्रॉफिट कितना था 400 शेयर पे? कितने कमाए थे? 900, ये रहा ना। इसके शेयर कितने थे? 600। इसके प्रॉफिट कितने थे सर? इसके 3000, ये रहा। पहले तो ये देखो मैंने ये क्वेश्चन नहीं उतारा है। इसके बाद हुआ यूं कि इसके तो सारे शेयर reissue हो गए, तो इसके लॉस माइनस कर दो यहां से, तो इसके 400 लॉस हो गए, तो इससे कितना प्रॉफिट हो गया? 500।
अब इस पे आ जाते हैं, इसका क्या हो रहा है। अब इसके क्या सारे री इशू हुए? नहीं, पहले इसको कन्वर्ट करो, फिर डिवाइड 600 इंटू 400, तो कितने हो गए 2000। और इससे नुकसान कितना हुआ, जब आपने री इशू 400 ही किए हैं तो 400 इंटू में एक ही का नुकसान हुआ होगा, दैट इज 400। तो कितने का हो गया यहाँ पे नेट में 1600 और 560, तो कितने हो गए 2160। तो अब आ, आ, लास्ट एंट्री हो जाएगा share forfeiture to capital reserve, that is 2160। और लास्ट क्लास में मैंने आपको ये वाला पॉइंट कराया था। ये है हमारा जाके पूरा क्वेश्चन। अभी बैलेंस शीट बनाया नहीं है, लेकिन आपके एग्जाम में बैलेंस शीट बनाने को आएगा। तो जैसे कौन सा क्वेश्चन था, यही कर रहे थे ना, 19 था ना।
उन्नीस उन्नीस है यार।
तो आपको लास्ट में सिर्फ और सिर्फ कैपिटल रिजर्व 2160, नहीं हाँ ये आ गया ना कैपिटल रिजर्व 2160। यहाँ पे कुछ मिक्सिंग एंट्री भी कर देते हैं, जैसे इक्विटी share capital भी कर दिया इसने, 2960 शेयर फोरफीचर में कर दिया है। तो वो हर किसी का थोड़ा थोड़ा करने का वो है, तो वो चीज आप देखो। क्लियर है? हाँ बिल्कुल। नहीं देखो du की एंट्री में तो माइनस किया ही किया है, उसके साथ साथ हमने बैंक वाली एंट्री भी तो देखो माइनस करके चले। देखो बैंक भी हमने कहाँ से उठाया सर, बैंक उनतालीस दो सौ से ही उठाया है, ना कि मैंने चालीस हजार से, तो ऑटोमेटिक माइनस हो गया। बताइए इसमें।